जय हिंद। रेलवे प्रतिवर्ष हजारों वैकेंसीज निकालती है। Railway Recruitment Cell पूर्वी रेलवे ने Apprentice की तीन हज़ार दो सौ सैंतालीस वैकेंसीज निकाली है, जिसका इंतज़ार हमारे बहुत सारे जॉब एस्पिरेंट्स स्टूडेंट्स कर रहे थे। उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। रेलवे Apprentice के इस वैकेंसी की सभी details A to Z information आपको हम इसी वीडियो में शेयर करेंगे। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आपके सभी प्रश्नों के उत्तर यहीं मिलेंगे, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं होगी। अब आइए बिना देरी किए सबसे पहले Job details को समझ लेते हैं। तो जिस डिपार्टमेंट वैकेंसीज है वो है RRC ER, यानी Railway Recruitment Cell Eastern Railway, पूर्वी रेलवे में वैकेंसीज है। जिस पोस्ट के लिए वैकेंसीज है वह है Apprentice का। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो three thousand two hundred forty seven seats की है। वहीं ट्रेड वाइज वैकेंसी की बात करें तो फिटर के लिए आठ सौ चौहत्तर वैकेंसीज है, वेल्डर के लिए सौ, मैकेनिकल एमवी के लिए अट्ठारह, मैकेनिकल डीजल के लिए एक सौ तेईस, कारपेंटर के लिए उन्नीस, पेंटर के लिए पच्चीस, लाइनमैन जनरल के लिए उनचास, वायरमैन के लिए एक सौ सोलह। वहीं refrigerator and AC mechanic mechanic के लिए चार सौ तेईस, इलेक्ट्रीशियन के लिए चार सौ पंचानवे, मैकेनिक मशीन टूल के लिए जो नौ वैकेंसीज है, वेल्डर सी एन डब्ल्यू के लिए इकतीस, fitter mechanic C N W के लिए एक सौ आठ, वेल्डर के लिए तीस, मैकेनिस्ट के लिए पैंसठ, उसके बाद फिटर इलेक्ट्रीशियन के लिए चार सौ तीस, टर्नर के लिए सड़सठ और वेल्डर जी एन ई के लिए तीन सौ चौरासी वैकेंसीज है। ईस्टर्न रेलवे के इस Apprentice पोस्ट को अप्लाई करने के लिए जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगा, आइए उसको समझ लेते हैं। तो जनरल और अदर बैकवर्ड कास्ट यानी ओबीसी कैंडिडेट को मात्र हंड्रेड रुपीज़ यानी सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा। वहीं शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और फीमेल कैंडिडेट को कोई फ़ी नहीं पे करना होगा। साथ में जो पर्सन विथ डिसेबिलिटी हैं, डिसेबल्ड कैंडिडेट को भी कोई फ़ी नहीं पे करना होगा, उनके फ़ी एग्जेम्प्टेड हैं। ईस्टर्न रेलवे के Apprentice के Selection Process यानी चयन प्रक्रिया की बात करें तो इसके मुख्य दो स्टेजेज हैं। सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यानी फॉर्म भरते समय जो भी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाएंगे उसका सत्यापन होगा। उसके बाद आपका जो सिलेक्शन है वो मेरिट बेस्ड पे होगा, यानी जो आपसे मार्कशीट मांगा जाएगा, जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है उसके मार्क्स के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। आपको कोई रिटन एग्जाम यानी लिखित परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं होगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं एज लिमिट की। तो कैंडिडेट का जो मिनिमम एज है वो पंद्रह साल और मैक्सिमम चौबीस साल होना अनिवार्य है। वहीं एज रिलैक्सेशन शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का, डिसेबल्ड कैंडिडेट को 10 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा एज पर गवर्नमेंट रूल। पूर्वोत्तर रेलवे अप्रेंटिस के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट का क्लास टेंथ पास होना यानी मैट्रिक पास होना अनिवार्य है 50% मार्क्स के साथ। इसके साथ साथ आपको रिलेवेंट ट्रेड में, जैसे कि अगर आप इलेक्ट्रिकल ट्रेड से अप्लाई करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल से अप्लाई करना चाहते हैं तो मैकेनिकल में आईटीआई का डिग्री पास होना अनिवार्य है। पूर्वोत्तर रेलवे अप्रेंटिस के पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट RRCER.com पे जाएं, वहां पे आप जा कर के अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है विजिट एट, उसको डायरेक्ट ब्राउजर में टाइप करके आप उस पेज पे जा सकते हैं जहां सभी डिटेल्स है। सबसे पहले आप Recruitment Notification को डाउनलोड करें, उसको बहुत अच्छे से पढ़ें। उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक करें, जो रजिस्ट्रेशन करें। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अपना नेसेसरी डिटेल्स भरें। डिटेल्स भरने के बाद फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करें। जो भी सर्टिफिकेट्स बोला जा रहा है, जैसे कि मार्क्स जो है टेंथ का, उसके बाद आईटीआई का, उसके बाद आपका एड्रेस प्रूफ, एज प्रूफ, सबको आप अपलोड करें स्कैन करके, और फिर आपका फ़ी पेमेंट करें, प्रीव्यू करें, सबमिट करें। सबमिट करने के बाद पीडीएफ सेव करके ज़रूर रखें। फॉर्म जो भरा जा रहा है वो 4 अक्टूबर 2021 से भरा जा रहा है, जिसका Last Date है 3 नवंबर 2021। इससे पहले फॉर्म को अवश्य भर लें। बाकी को हमारे चैनल को फॉलो करते रहें, हम इससे रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको लाते रहेंगे। इंडिया के सभी government jobs, railway, SSC, banking, state PSCs के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न, साथ साथ इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए।